माइक्रोवेव अवन इस समय एक बहुत ही काम की चीज है जिसका प्रियोग लगबग हर घर में किया जा रहा है इसका प्रियोग खाना बनाने के लिए, खाना गरम करने के लिए और विभिन तरह के माइक्रोवेव अवन संबंदित डिश बनाने के लिए किया जाता है इसकी सहायता से बेहत कम समय में खाना गरम किया जा सकता है आजकल कई ऐसे डिश बनाएक जाने लगे हैं जिसे बनाने के लिए microwave oven का प्रयोग किया जाता है हलांकि इसके प्रयोग के लिए कई तरह की सावधानियों को ध्यान में रखना होता है खास बरतन का प्रयोग खाना पकाने के लिए microwave safe, glass या ceramic बरतन का उप्योग करें frozen food को normal temperature में आने के बाद ही defrost करें इससे कम समय लगेगा पोर्सलीन के बरतनों का भी इस्तिमाल कर सकते हैं gold या silver color painted बरतन का उप्योग ना करें क्योंकि paint में metal हो सकता है grill या convection mode में ही metal के बरतन का इस्तिमाल करें basic देखबाल microwave लंबे समय तक चले इसके लिए उसे समय समय पर साफ करते रहें microwave में सुरक्षित material का इस्तिमाल ना करने से आग लगने का खत्रा हो सकता है microwave का दर्वाजा हमेशा धीरे से बंद करें microwave oven को कभी खाली अपरेट ना करें paper के lunch boxes या bags को कभी microwave oven में नहीं रखना चाहिए इस तरह के bags में ink, glue और recycled material होते हैं जिसे गरम करने पर toxic fumes निकलते हैं जो सेहत के लिए हानिकारक होते हैं सभी plastic containers microwave safe नहीं होते जिन containers पर microwave safe लिखा हो उनहीं का इस्तिमाल microwave में करें microwave oven में aluminum foil के अंदर खाना cover करके रखने से foil जल जाती है इससे oven कराब भी हो सकता है aluminum foil में रखकर जब किसी चीज़ को पकाया जाता है तो उस खाने में भी aluminum की मात्रा मिल जाती है ये body में लगाता जमा होकर toxins के तोर पर काम करता है जिससे health पर बुरा असर पड़ता है अंडो को microwave में रखने की गलती ना करें इससे आपका काम असान नहीं होगा बलकि बढ़ जाएगा तोकि oven में इसे गरम करने पर ये food जाएगा इस तरह अंडा भी खराब होगा और oven को साफ करने में time लगेगा microwave के अंदर से पका हुआ खाना निकालते समय oven pad या gloves का इस्तिमाल करें क्योंकि इस समय बरतन काफी गरम होता है oven के अंदर खाना पकाते समय यदि आपको बरतन ढखके रखना पड़े तो कम से कम इतना स्थान अवश्य चोड़ दे कि खाने से स्टीम निकल सके आप जिस भी प्लास्टिक अथवा कांच के बरतन आदी का प्रियोग कर रहे हैं वे microwave सेफ होना अवश्यक है अवश्यकता से अधिक समय तक किसी भी डिश को microwave oven के अंदर नहीं चोड़े इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए microwave oven का प्रियोग करते हुए खाना बनाने की प्रक्रिया को असान बनाया जा सकता है microwave तीन प्रकार के होते हैं solo microwave इसमें आप frozen food को defrost खाने को दुबारा गरम करने से लेकर समाने cooking कर सकते हैं grill microwave इसमें grilling के लिए अलग से accessories होती है इस oven में microwave के साथ grill भी function करता है grill microwave में heating coils लगे होते हैं जो roasting, browning और toasting में मदद करते हैं convection microwave ये microwave standard microwave oven और convection oven का मिश्रण है इसमें अंदर के तापमान को पंटेन रखने के लिए पंखा लगा होता है ये गरम हवाओं का समान रूप से प्रसार करता है ताकि खाना ठीक से पक सके इसमें अलग-लग items की grilling और baking की जा सकती है best microwave ovens की जानकारी के लिए नीचे दियेगे link पर क्लिक करें धन्यवाद ताकि वसे ड़ा की जा करें क्लिक जानकार है झाल झाल क्लिक जानकार रशदाद याम झाल प्रम